हाँ जी, लास्ट क्लास में हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड से रिलेटेड क्वेश्चन और आज भी वही करेंगे हम। एक 23 का एक सिचुएशन था मोर देन टू हाउस, वो पेंडिंग था, हम उसको करने जा रहे हैं अब। तो सर जब मोर देन टू हाउस होगा तो क्या लॉ कहता है एक बार हम देख लेते हैं वो, क्योंकि नॉर्मली हमें लॉ के हिसाब से चलना होता है। हाँ जी, बोर्ड पे देख लीजिए, सारी बातें बंद हो गई होगा। तो इसके अंदर क्या कहता है लॉ, आप ध्यान दीजिएगा। लॉ का कहना है सर आप अपने लिए एक से ज्यादा घर नहीं रख सकते, मतलब कि आपको घर किराए पे रखना है। मेरे इस वाले एग्जाम्पल में ना, ये भी सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये भी सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये भी सेल्फ ऑक्यूपाइड, तीनों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है इस वाले एग्जाम्पल में। अगर तीनों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो नॉर्मली हमें पता है सेल्फ ऑक्यूपाइड में सीधा तीनों घर क्या आ जाता, यानी इन केस हमारा घर सेल्फ ऑक्यूपाइड हुआ तो एनएवी जीरो, ये पढ़ा है हमने। लेकिन लॉ का थोड़ा सा अलग रूल है। लॉ का कहना है कि आप दो घर ही सेल्फ ऑक्यूपाइड कर सकते हो। अगर आपके पास मान लेते हैं पांच घर है तो दो घर कोई भी चुन लीजिए सेल्फ ऑक्यूपाइड, उसमें रह रहे या नहीं रह रहे मैटर नहीं करता। बाकी हम तीन घर को लेट आउट मान के आपसे टैक्स ले लेंगे। यानी सर हमारे पास तीन घर है, गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से गवर्नमेंट क्या कहती है सर, आप कोई भी घर दो, आपको जो लगता है दो घर को आप मान लीजिए सेल्फ ऑक्यूपाइड और उसका एनएवी आप जीरो कर दीजिए, और जो घर आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड नहीं है, मतलब कि एच वन, एच टू और एच थ्री, एक सेकंड, H one, H two, H three, यानी कोई भी दो घर आपको सेल्फ ऑक्यूपाइड मानना है। तो एक सब्जेक्ट होता है आपका पर्सनल टैक्स प्लानिंग। अगर हाउस प्रॉपर्टी में क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तो वो यहां से पूछा जाता है। इसके अंदर एग्जामिनर को बताना हमें यह है कि कौन से दो घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड मानना चाहिए। तो टैक्स प्लानिंग के हिसाब से क्या कहता है कि आप जहां सबसे कम टैक्स आएगा उसको हम क्या करेंगे, वो कॉम्बिनेशन मानेंगे। यानी हमें यहां हर लेवल पे चेक करना होगा सर। पहले हम इस दो घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको लेट आउट मान लेंगे। यानी मैं अगर चेक करूं तो एक सिचुएशन नंबर वन बनेगा सर। सिचुएशन नंबर वन क्या बनेगा सर, कि मैं एच वन, प्लस H two दोनों को एसओ मान लूं और प्लस एच थ्री को मैं मान लूं let out. Situation number two क्या बनेगा, एच वन और एच थ्री दोनों को एसओ मान लूं और प्लस एच टू को क्या मानूं, एच वन को क्या मान लूं मैं, लेट आउट मान लूं। यानी एक तरीके से हमें ट्रायल एरर करके देखना होगा। तीसरा सिचुएशन क्या बनेगा सर, एच वन और एच थ्री को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लूं और प्लस एच टू को क्या मान लूं। जहां पे सबसे मिनिमम इनकम आ रहा होगा ना, जहां पे सबसे मिनिमम इनकम उसको बोलेंगे ये सिचुएशन फॉलो करेंगे, उसके अकॉर्डिंग रहेगा सारा। अब हमें इस केस के अंदर सर सबको करके देखना होगा। इसी तरीके से H1 को H2 को सेल्फ ऑक्यूपाइड यानी एन ए बी जीरो जीरो और H3 को करेंगे, तो इस हिसाब से सारे कॉम्बिनेशन करके देखने होंगे। तो इसका करने का तरीका क्या है, यानी सर यहां पे क्या कहता है, when more than two house होगा तो कोई भी two house, any two house आप क्या कर सकते हो, सेल्फ ऑक्यूपाइड मान सकते हो, सेल्फ ऑक्यूपाइड आप मान सकते हो, यानी बचे हुए घर को आपको लेट आउट मानना होगा। लेकिन मान लेते हैं तीन घर है, मैं इसके अंदर रह रहा हूं, यहां नहीं रह रहा यहां, तो गवर्नमेंट बोलती है रहने वहने से हमें मतलब नहीं है, आप अपने टैक्स प्लानिंग करवा लीजिए जैसे लगता है वैसे, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो हम अपने हिसाब से कैलकुलेट करके बता देंगे। तो ऐसे सिचुएशन में हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, सबसे पहले हम एक बार तीनों घर को लेट आउट मान लेंगे, फिर ये वाले रूल को एक एक करके कर लेंगे हम। तीनों घर को क्या मान ले हम, लेट आउट। ऐसे सिचुएशन में तीनों घर को लेट आउट। अगर मैं तीनों घर को लेट आउट मान लूंगा तो सेल्फ ऑक्यूपाइड में तो कोई झंझट नहीं है। एक बार तीनों घर को लेट आउट मानो और एक बार तीनों घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड, या तो फिर मैं केस ही अलग अलग कर देता हूं, कोई बात नहीं, थोड़ा लेंदी हो जाएगा लेकिन कोई बात नहीं। मैंने इस सिचुएशन बनाया सर, H one, H two और एच थ्री, इन दोनों को मैंने माना है सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको लेट आउट मान लिया, ठीक है। और ये है हमारा सिचुएशन नंबर वन यानी केस नंबर वन। सर यहां पे क्या होने वाला है, सबसे पहले अब तीनों घर इसमें से ये वाला एमवी सर एमवी एक लाख और दो लाख और तीन लाख, एफ आर सर दो लाख, तीन लाख, चार लाख। एस आर सर यहाँ है ही नहीं, यहाँ दो लाख और यहाँ थ्री पॉइंट फाइव लाख। मैं अपने वाले एग्जाम्पल से लेके चल रहा हूँ। अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट होगा sir, expected H one self occupied है तो जीरो, एच टू भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो जीरो। यहाँ पे क्या होगा, इन दोनों में से हायर देन लोअर, तो क्या आ जाएगा, यानी आपका जीएवी जो है ये जीरो, ये जीरो, ये थ्री पॉइंट, इसमें से माइनस क्या करेंगे एमटी, तो एमटी यहाँ पे क्या माइनस हो नहीं सकता, जीरो है, यहाँ पे भी नहीं हो सकता, दूसरे वाले में माइनस किया जा सकता है, दैट इज पैंतीस नहीं पंद्रह हजार, जो कि है हमारा पंद्रह हजार रुपए, यहाँ पंद्रह हजार। चलिए सर अगर हम देखें तो एनएवी आ गया जीरो जीरो थ्री फिफ्टीन, माइनस करेंगे, अच्छा तीन पैंतीस, तीन पैंतीस, छुट्टी आज की, तीन पैंतीस माइनस करेंगे हम ट्वेंटी फोर ए। बताइए ट्वेंटी फोर ए किसका था, याद है कुछ? वो थर्टी परसेंट स्टैंडर्ड, तो यहाँ तो मिलेगा नहीं, यहाँ मिलेगा नहीं, यहाँ मिलेगा। बताइए क्या आ रहा है थर्टी परसेंट, एक लाख। सर मेरे पास बिल्कुल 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 जो बुक में लिखा है वही, बुक में गलत बातें थोड़ी पढ़ाई जा रही है आपको। कितना आ रहा है ये? एक लाख पांच हजार, एक लाख पांच सौ। अब माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर, पहले घर का कितना है? अब देखो सेल्फ ऑक्यूपाइड में आपको पता है कि कितना मैक्सिमम डिडक्शन है, दो लाख। पहले घर का कितना है सर? दूसरे घर में मैक्सिमम डिडक्शन कितना अलाउड है, तो दूसरे घर में मिलेगा। और तीसरे घर में कोई लिमिट है क्या? यानी सर इस क्वेश्चन में मुझे यही समझाना है जो अमेंडमेंट है, इसलिए इसको मैंने इंटरेस्ट के बाद कंसीडर किया, नहीं तो पहले समझ ही नहीं आता सर आपको ये।
यानी जो दो लाख की लिमिट है ना वो टोटल है, एक घर का दो लाख नहीं है, जितने भी आपके मिला के सेल्फ ऑक्यूपाइड होंगे सबका टोटल। तो यानी देखो एक पचास यहाँ ले लिया और मैंने पचास, ऐसा भी मेरे को मैं कर सकता था, यहाँ पे पूरे दो लाख ले लूं और यहाँ पे जीरो लेके कर सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पे इनकम आ गया माइनस का डेढ़ लाख, यहाँ इनकम आ गया माइनस का पचास हजार, और यहाँ बताइए क्या आया, one nine nine five zero zero. Sir अब I H P निकालना हो ना, I H P तो क्या निकालेंगे, तीनों घर की इनकम को जोड़ दिया जाएगा वही I H P होगा। तीनों घर के इनकम को अगर जोड़ेंगे तो पंद्रह हजार माइनस का प्लस माइनस का, सॉरी डेढ़ लाख माइनस का प्लस पांच पचास हजार माइनस का और प्लस एक लाख निन्यानवे हजार पांच सौ। बताइए क्या आया इसका जवाब? हाँ, नेगेटिव पांच सौ रुपये आया। अब जिसका इनकम कम आएगा, जिस कॉम्बिनेशन में टोटल इनकम कम आएगा वो बेस्ट ऑप्शन है, वही हमारा आंसर माना जाएगा एग्जाम के अंदर भी। अब सिचुएशन टू करके देखते हैं सर, सिचुएशन टू करके देख लेते हैं थोड़ा सा। सिचुएशन टू में जो कह रहा था फिर सिचुएशन थ्री देख लेंगे। देखिए सर एच वन और मैंने कहा एच सॉरी एच टू और एच थ्री को क्या मान लेंगे हम, और एच वन को मान लेंगे let out. Shortcut भी है, कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, शॉर्टकट भी है, बताएंगे अभी, पहले लॉन्ग प्रोसेस से समझ लेते हैं। एक लाख, दो लाख, एक लाख, दो लाख, अच्छा मैंने चेंज कर दिया ना, दो लाख, तीन लाख और F R. Sir F R को अगर लें तो तीन लाख, चार लाख और दो lakh. S R, sir S R में क्या आएगा? दो लाख, थ्री पॉइंट फाइव लाख और जीरो। एक्सपेक्टेड रेंट आ गया सर। सर एक्सपेक्टेड रेंट क्या आया? क्योंकि ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो ये जीरो, ये भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है जीरो, यहाँ पे आ गया हमारा, तो यही जी ए वी कंसीडर किया जाएगा। और माइनस एम टी करें तो जिसको लेट आउट वहां तो अलाउड है सर, तो एम टी में यहाँ पे जीरो और यहाँ भी जीरो और यहाँ पे पहले वाले घर का एम टी कितना था हमारा, तो यहाँ पांच हजार रुपये अलाउड हो जाएगा। सर ये निकल के आ गया N A V, that is क्या है हमारा एन ए वी, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे दो लाख में से एक lakh ninety five thousand. Sir minus कर दो ट्वेंटी फोर ए, तो ट्वेंटी फोर ए में हाउस नंबर टू पे इंटरेस्ट कितना है, तो चलिए सर दो लाख पूरा ही ले लेते हैं। अब यहां मिलेगा क्या? हाउस नंबर टू का दो लाख कंसीडर कर लिया, मुझे जवाब दीजिए कमेंट में, क्या तीसरे घर में जो हमने, जो तीसरे घर के अंदर हमने पैंतीस हजार रुपए का इंटरेस्ट पेड कर रखा है, उस इंटरेस्ट को क्या यहां लेंगे या नहीं लेंगे? जवाब दीजिए। नहीं मिलेगा, क्योंकि ओवरऑल आपका लिमिट है दो लाख रुपए, ओवरऑल लिमिट है आपकी दो लाख रुपए। इसके अंदर आ जाएगा सर, इसमें कितना लिमिट मिलेगा? लेट आउट में तो अनलिमिटेड, तो पूरे डेढ़ लाख। अच्छा ए में लिख दिया, कोई बात नहीं। यहां जीरो जीरो वन नाइनटी फाइव का निकाल लीजिए। देखिए जिसके डाउट है हैंड रेज का, सभी का डाउट लिया जाएगा, लेकिन क्लास के एंड में, क्योंकि अभी डाउट के लायक कुछ हो ही नहीं रहा। इंटरेस्ट फिर से बता दो, लास्ट क्लास देखनी होगी, जो बच्चे लास्ट क्लास नहीं देख के आए उसे इंटरेस्ट का कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और जीरो, और ये क्या आ गया, और यहां पे आएगा सर हाउस नंबर वन का डेढ़ लाख।
ये आ गया आई एच पी, पहले का आ गया दो लाख नेगेटिव, दूसरे का तो जीरो रह गया सर, तीसरे का नेगेटिव तेरह पांच सौ, ये लो दोनों नेगेटिव। तो आई एच पी अगर यहां पे निकाला जाए दो लाख नेगेटिव का प्लस तेरह पांच सौ भी नेगेटिव, तो बताइए दो लाख तेरह हजार पांच सौ माइनस का। कह रहे हैं क्या सर एच वन में दो लाख, तो आपको पहले इंटरेस्ट का पॉइंट ध्यान रखना है। इंटरेस्ट में बार बार पिछली क्लास से भी इंटरेस्ट ही चल रहा है, यानी आपको मैक्सिमम सेल्फ ऑक्यूपाइड में दो लाख की लिमिट, और लेकिन इससे पुरानी जिसने पढ़ा हो वहां पे हर घर का दो लाख लिखा हुआ था, हर घर का। लेकिन दो हज़ार उन्नीस में अमेंडमेंट आया कि भैया अब हर घर का दो लाख नहीं देंगे, अब हम सब मिला के घर का कितना देंगे, दो लाख, अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड हुआ। लेट आउट के लिए तो कोई चीज है ही नहीं, लेट आउट में तो कोई रूल नहीं लगता भैया, लेट आउट में तो जितना इंटरेस्ट पे किया सबका डिडक्शन ले लो, चाहे दस लाख हो चाहे पचास लाख हो। किसमें को ओनर्स की अभी बात ही नहीं कर रहे, सेक्शन छब्बीस तो पढ़ ही नहीं रहे अभी हम, जब पढ़ेंगे तब, अभी सिर्फ इसकी बात, अभी जो चल रहा है सिर्फ इसका। ई आर कैसे आया, ई आर एक्सपेक्टेड रेंट वही हायर लोअर करते करते सेल्फ ऑक्यूपाइड में तो मैं डायरेक्टली बस ये मैं फॉर्मेलिटी कर रहा था, हालांकि मुझे क्या करना चाहिए था पता है, सेल्फ ऑक्यूपाइड में डायरेक्ट जीरो कर देना चाहिए था, वो तो जस्ट फॉर्मेलिटी है ये। लेट आउट वाले का तो हायर लोअर के हिसाब से होता है। एक्चुअल ए ट्रिपल आर होगा नहीं, क्यों नहीं होगा सर, क्योंकि मकान किराए पे है ही नहीं, मकान अगर किराए पे होता तब होता हमारा ए ट्रिपल आर, क्योंकि क्वेश्चन में कह दिया कि तीनों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है, मिस्टर एक्स कह रहा है तीनों घर क्या है हमारा सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो सर यहां पे इनकम आई माइनस पांच सौ, यहां पे दो लाख तेरह हजार पांच सौ, तो अभी तक तो मुझे ये वाला सिचुएशन ठीक लग रहा है, लेकिन अभी तीसरा कॉम्बिनेशन बाकी है, क्या पता तीसरे में इससे ज्यादा माइनस में आ जाए तो हम बोलेंगे भैया ये सिचुएशन चूज करेंगे। तो ये वर्किंग नोट का पार्ट नहीं है, ये फेयर वर्क का पार्ट है। तीनों सिचुएशन करके कंक्लूजन डालना पड़ेगा कि यहाँ पे हायर हमारा बेनिफिट है, इसलिए हम ये वाला पोर्शन ऑप्ट करेंगे। तो चलिए सर इसके बाद हम ले लेते हैं दूसरे वाले का, यानी एच वन और एच थ्री सेल्फ ऑक्यूपाइड ले लेते हैं।
सेक्शन 22 से 27 तक पढ़ना था, जिसमें से 22, 23, 24, 27 हो चुका है। 25 और 26 एक ही दिन में निपट जाएगा। सर ये क्या कॉम्बिनेशन है? एच नंबर कौन सा है सर? एच वन और थ्री, एच वन और एच, ये हमारा एसओ और H number two LO let out. Sir MV H one का एक लाख, इसका, इसका दो लाख। एफ आर क्या था याद है? एफ आर है हमारा तीन, नहीं एफ आर चार, मैंने गलत ले लिया क्या? एच वन एच थ्री ठीक है। तो एफ आर आएगा हमारा दो और चार, दो लाख, चार लाख और, और एस आर क्वेश्चन में गिवन है। ये सिर्फ मैंने एग्जाम्पल बना दिया आप लोगों को समझाने के लिए। बताइए क्या था? वन में तो था ही नहीं, थ्री में क्या था सर? थ्री में था आपका साढ़े तीन और दो। अब यहाँ ई आर आ जाएगा एक्सपेक्टेड रेंट, तो ये तो सेल्फ ऑक्यूपाइड जीरो होगा, ये भी जीरो होगा, यहां से क्या होगा दो लाख। अब यहां पे इसी को जी ए बी कंसिडर कर लिया जाएगा, जीरो जीरो और दो लाख। माइनस एम टी कर देंगे सर, एम टी में यहां मिलेगा नहीं, यहां मिल जाएगा। एच टू का देख लेते हैं एम टी क्या है सर। एच टू का दस हजार है, तो दस हजार यहां से माइनस करने दे दिया जाएगा। इसको माइनस करने के बाद आ जाएगा N A V zero zero one ninety. अब इसमें से माइनस करेंगे पहले ट्वेंटी फोर ए, फिर माइनस करेंगे twenty four B. Sir B sum A पता है क्या है तीस परसेंट, और बी पता है क्या है इंटरेस्ट, ठीक है ना। तो ए में तो यहां पे कुछ है नहीं, यहां पे आ जाएगा कितना आएगा फिफ्टी सेवन। और बी की बात कर लेते हैं सर, बी की एच वन का सर, एच वन का डेढ़ लाख, ओके माइनस एच थ्री का, एच थ्री का पैंतीस है, तो क्या पैंतीस पूरे ले लें? यस पूरे पैंतीस ले सकते हैं, क्योंकि डेढ़ लाख रुपए और एक पैंतीस एक पिचासी होता है, जबकि लॉ दो लाख परमिसेबल करता है हमें। तो सर हमने इसको दोनों को ले लिया, इसमें और लिया जा सकता था लेकिन है ही नहीं हमारे पास। एच टू का क्या था हमारा दो लाख, तो यहां पे तो सर कोई लिमिट ही नहीं है। चलिए सर अब देखते हैं तीनों में क्या बनता है।
Income from house property, ये तो माइनस का डेढ़ लाख, ये माइनस का पैंतीस हजार और ये सिक्सटी सेवन माइनस का माइनस सिक्सटी सेवन। सही से देख लिया ना? ठीक है, सब माइनस में, यानी I H P क्या बन गया आपका दो लाख, सबको जोड़ने दो लाख बावन हजार माइनस का। तो सर जो सबसे कम इनकम है, देखिए एक है ये माइनस का दो बावन, एक है माइनस का दो तेरह और एक है माइनस का पांच सौ। सबसे कम इनकम कौन सी है? यानी हमारा ये वाला सिचुएशन क्या रहेगा, नहीं कौन सा वाला जो लास्ट वाला लिखा हमने, तीसरे वाला। अब सर तीसरे वाला ज्यादा क्यों आया, इसको पता करने का देखो क्या तरीका होगा। सबसे महंगे घर जो है वो सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लो। अब देखो इसमें से सबसे महंगा घर ये है एक, इसके बाद कौन सा महंगा घर है, एच टू है। तो एच टू और एच थ्री, लेकिन यहां पे इस इंटरेस्ट का भी फैक्टर आ जाता है। तो वैसे हालांकि अगर इंटरेस्ट नहीं होता तो मैं एच टू और एच थ्री को एस ओ मानता और ये वाला कॉम्बिनेशन बढ़िया बन जाता, लेकिन क्योंकि इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट के केस में क्या हो गया, हमारा सिनेरियो चेंज हो गया, हमें तीनों करके देखना होगा। मैं अगेन कह रहा हूं, हमारे सवाल 2021 में भी आया था, 2020 में भी आया था, सेम सवाल, बस इसमें कुछ और पार्ट जोड़ दिए गए थे इंटरेस्ट वगैरह का कैलकुलेशन करके। आंसर ऐसे ही देना था, आप पेपर में देख सकते हो इसी तरीके से आया हुआ है। पर्सनल टैक्स प्लानिंग में भी अगर हाउस प्रॉपर्टी में से कुछ पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है, कॉम्बिनेशन बना के बताइए टैक्स प्लानिंग के पर्पज से क्या किया जाए। तो सर टैक्स प्लानिंग के पर्पज से हमें H1 और H3 को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लेना चाहिए और H2 को let out मान लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ हमारा जो इनकम है वो सबसे लोअर है। इनकम क्या है इस सिचुएशन में सबसे, तो मुझे इसको समझाने का क्या पर्पज था आप भी समझोगे थोड़ा, कि मैं पहले ये वाली बातें, इंटरेस्ट वाली बातें अगर मैं उस दिन करवाता ना जिस दिन मैं सिचुएशन करा रहा था, तो शायद समझाना मुश्किल था, क्योंकि उस टाइम आप बोलते सर ये इंटरेस्ट है क्या, 24B क्या है। लेकिन आज आपको पता है कि इंटरेस्ट का क्या मीनिंग है, प्री कंस्ट्रक्शन बहुत सारी चीजें कर ली है। लेकिन हाँ, यही अगर न्यू रिज्म से न्यू रिज्म ऑप्ट करते अगर हम, तो वहां 24B तो हमारा अलाउड, तो वहां पे कुछ और सिनेरियो होता। सवाल ऐसा आ सकता है न्यू और ओल्ड रिज्म में से बेहतर कौन सा है ये बताइए कहां पे। तो सर अगर मैं अब न्यू रिज्म ऑप्ट करता हूं इसके अंदर, तो सारा 24B कैंसिल, सारा 24B कैंसिल, तो फिर देखेंगे सबसे कम इनकम कौन सा है, वहां पे हम देखेंगे भैया ये हमारे बेटर है और ये हमारे लिए बेकार है। समझ में आई बात आपको? तो ये सवाल आप न्यू रिज्म से खुद करके दिखाएंगे, ये होमवर्क मान लीजिए आप न्यू टैक्स रेट से खुद करेंगे। अब बताइए यहां तक कोई सवाल में डाउट नहीं है तो हम कुछ एग्जाम के क्वेश्चन उठा के करते हैं।
सुमित का कहना है दो लाख को कहां से माइनस करेंगे, एच वन एच टू। भैया जिस घर से रिलेटेड है, आप सिचुएशन नंबर बताना होगा कौन सा, यस सिचुएशन करना होगा बिल्कुल। सारे सिचुएशन एग्जाम में करके दिखाने हैं एग्जामिनर को। पंद्रह नंबर का सवाल है ये, पंद्रह नंबर ऐसे नहीं मिलेंगे। अगर इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप फिर से सिचुएशन बनाइए, आप इंटरेस्ट वाला पॉइंट माइनस नहीं करेंगे और सारे सिचुएशन पे आप करके एक एक बार चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। शॉर्टकट पूछ रहे हैं, शॉर्टकट में क्या है, एक बार मैं सबको मान लेता लेट आउट, तो लेट आउट वाली टेंशन खत्म। और सेल्फ ऑक्यूपाइड में हमें कुछ करना ही नहीं था, हमें सिर्फ माइनस में, मतलब हमने जो इतनी टेंशन ली है एक ही टेबल में हो जाता। अब इसका सेल्फ ऑक्यूपाइड में इनकम माइनस डेढ़ लाख, इसका सेल्फ ऑक्यूपाइड में इनकम माइनस दो लाख, इसका सेल्फ ऑक्यूपाइड में इनकम माइनस पंद्रह हजार। तो सेल्फ ऑक्यूपाइड में हमें टेबल बना के कैलकुलेशन नहीं करना था, यानी एक टेबल बनाते सबका लेट आउट निकल जाता। सिचुएशन वन और टू का हमें पता ही था क्या लेना है, थ्री का, तो वहां थोड़ा आसान बन जाएगा। अभी आगे क्वेश्चंस आएंगे, जब आएगा क्वेश्चन तो करके बताएंगे। और ये रूल अगर आपके पास दो ही घर होता तो दोनों का जीरो जीरो मानो भैया, साफ खत्म कहानी, ज्यादा टेंशन मत लो। जब दो से ज्यादा घर है तब ये टेंशन आएगी आपके पास। समझ में आई बात आपको?